हेलो दोस्तों, मैं कन्हैया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको बीएड से रिलेटेड सभी प्रकार की जानकारी देखने को मिलती रहती है, चाहे वो डीयू बीएड हो, चाहे वो सीयूईटी हो, चाहे वो जामिया बीएड से ही रिलेटेड इन्फॉर्मेशन क्यों ना हो। तो जैसे कि हमने इससे पिछली वीडियो में बताया था आपको कि जामिया बीएड के जो फॉर्म्स हैं वो आउट हो चुके हैं। Now you can register yourself for the Jamia BEd entrance exam. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जामिया बीएड एंट्रेंस एग्जाम जो सिलेबस रहता है उसका, उसमें क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, किन-किन चीज़ों विषयों को हमें पढ़ना होता है और कितने मिनट का टेस्ट होता है, क्या पैटर्न रहता है, तो वो सारी चीज़ों को लेकर आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। And if you are new aspirant for the Jamia BEd entrance exam, so you must watch this video till the end, and you can also subscribe our channel for getting more updates and videos about the Jamia BEd as well as the CUET for this year. So here you can see the details of the entrance test 2021 to 22 and syllabus जो रहता है वो आपका सेम ही रहता है हर ईयर। लाइक इस ईयर भी जो जामिया बीएड है वो सीयूईटी के अंतर्गत नहीं आया है, बट या जो सिलेबस है और जो एग्ज़ाम पैटर्न है, जो एग्ज़ाम कंडक्ट का मोड है वो भी सेम ही रहेगा इस साल। तो जैसे कि नाम है जामिया बीएड, तो इसमें टोटल क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाते हैं वो 170 क्वेश्चंस होते हैं, जो कि आपको फिजिकल मोड में जामिया के सेंटर पे जाकर देना पड़ता है। लाइक जामिया मिलिया इस्लामिया जो यूनिवर्सिटी है उसके अंतर्गत ही जाकर देना पड़ता है। तो वहाँ पे एक आपको ओ एम आर सीट दी जाती है और क्वेश्चन पेपर दिया जाता है जो कि आपको फिल करना पड़ता है। लाइक आपके पास कोई भी सी बी टी मोड का ऑप्शन नहीं होता है, like computer based, computer based test इसमें नहीं होता है। इसमें आपको फिजिकली क्वेश्चन पेपर दिया जाता है और ओ एम आर सीट पे वो सारी चीज़ें करनी पड़ती है। तो 170 क्वेश्चन होते हैं और टोटल टाइम आपको 3 घंटे का दिया जाता है, जिसमें 180 मिनट्स हैं। और इसमें पासिंग, और जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पासिंग मार्क्स 15% है, बट इसकी कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि वहाँ पे पार्ट पासिंग जो क्राइटेरिया या फिर एडमिशन का जो क्राइटेरिया है वो कट ऑफ बेस्ड ही होता है कि जितने ज़्यादा मार्क्स आपके कट ऑफ्स में आएंगे और उतने ही ज़्यादा आपका सिलेक्शन का क्राइटेरिया रहेगा। ठीक है, तो सिलेक्शन के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाने पड़ते हैं, फिर उसके बिहाफ पे एक कट ऑफ जारी होती है और फिर उसमें से भी कई बच्चे सिलेक्शन जिनका सिलेक्शन होता है उनको इंटरव्यू राउंड से गुजरना पड़ता है, फिर वहाँ पे बच्चों की छटाई हो जाती है। तो ले देकर लास्ट में बहुत ही गिने चुने बच्चों का जामिया बीएड में एडमिशन हो पाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये एक डिसएडवांटेज होता है कि after clearing the entrance test you have to give the interview as well. Okay, so फिर उसके बाद यहाँ पे जैसे कि आपको मैंने बता दिया कि 180 मार्क्स का, सॉरी 180 मिनट आपको दिए जाएंगे, 170 क्वेश्चन होंगे एंड 170 क्वेश्चन में डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
जिसमें आपका जनरल इंटेलिजेंस लाइक रीजनिंग होंगे, रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होंगे, टीचिंग एप्टीट्यूड से 30 क्वेश्चन होंगे, करंट अफेयर से 30 क्वेश्चन होंगे। और ये बहुत ही बड़ा पार्ट है जो कि अगर आप यहाँ से ये सारी चीज़ें कर लेते हैं तो 30 30 30 90 तो आपके ऐसे ही बन जाते हैं। बाकी फिर जो नीचे सब्जेक्ट है वो कॉमन सब्जेक्ट है जो कि हर एक बच्चे को एनसीईआरटी बुक से कवर करने ही होते हैं, क्योंकि जामिया बीएड का जो भी टेस्ट एंट्रेंस टेस्ट आता है वो आप अगर देखेंगे तो उसमें जितनी भी चीज़ें पूछी जाती हैं जो यहाँ पे सब्जेक्ट नॉलेज में है, नेचुरल साइंस हो गई, साइंस, सोशल साइंस हो गई, मैथमेटिक्स हो गई, लैंग्वेज हो गई, वो एकदम बेसिक होता है। लाइक अगर आप <clears throat> टिल सिक्स टू टेंथ तक की एनसीईआरटी कवर कर लेते हैं तो आप हर एक क्वेश्चन का आंसर आराम से दे पाएंगे। And believe me, I have given it myself also. तो मुझे बहुत अच्छे से पता है कि इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैं आपको टॉपिक्स भी क्लियर करके दे दूंगा कि कौन कौन से टॉपिक्स एंड कौन कौन से चैप्टर आपको एनसीईआरटी में बेसिकली इंपॉर्टेंटली पढ़ने हैं, तो आपका उससे थोड़ा और ज़्यादा प्रिपरेशन में हेल्प होगी। तो यहाँ पे सब्जेक्ट नॉलेज में आपको नेचुरल साइंस से 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सोशल साइंस से 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथमेटिक्स में मैथमेटिक्स में आपकी एक तरह की अर्थमेटिक्स पोर्शन होता है जिसमें आपके सारे अर्थमेटिक के जितने भी चैप्टर्स होते हैं या फिर जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो पूछे जाते हैं। फिर लैंग्वेज में आपके हिंदी या इंग्लिश में से जो भी आपने लैंग्वेज सेलेक्ट करी होगी वो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो मेन आपका जो रोल प्ले करते हैं वो ऊपर के तीन सेक्शन करते हैं ए बी सी, जिसमें आपके थर्टी थर्टी क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। जनरल इंटेलिजेंस जो है आपकी रीजनिंग है, उसके भी मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दे दूंगा। अगर वो आप कवर कर लेते हैं तो I hope कि आपका रीजनिंग एकदम तीस में से आप पच्चीस तो ला ही सकते हैं। Even more than this you can achieve in general intelligence. Teaching aptitude भी आप ज़्यादा मुश्किल नहीं होता, आप अपने ही नॉलेज पर दे पाएंगे टीचिंग एप्टीट्यूड का भी। मैं तो कहूँगा कि टीचिंग एप्टीट्यूड अगर आप नहीं भी पढ़ के जाते हैं तो भी आप अपनी समझ बूझ से वहाँ पे क्वेश्चन के आंसर लगा पाएंगे, क्योंकि टीचिंग एप्टीट्यूड एक ऐसा पार्ट होता है जहाँ पे आपकी अपनी नॉलेज काम करते हैं कि if you are able to think like a teacher so you can you know uh, correct the answer. So yeah, teaching aptitude, no need to worry about much uh, in teaching aptitude. Current affair की बात करें तो करंट अफेयर आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको छः महीने पुराना करंट अफेयर पढ़ना पड़ेगा। छः महीनों में भी उन करंट अफेयर में भी बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, कहीं से भी चीज़ें पूछ ली जाती हैं, चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे वो मनोरंजन हो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र से हो, चाहे किसी भी प्रकार का कोई अभियान हुआ हो या फिर थीम हो, डेट्स हो, ये बहुत सारी चीज़ें करंट अफेयर में पूछी जाती है। So I try my best to give you the current affair notes also. Okay, बाकी जो सब्जेक्ट नॉलेज है वो natural science, science, social science और ये सारी चीज़ें हैं, ये बहुत ही बेसिक हैं। ये आप अगर एनसीईआरटी से पढ़ते हैं तो भी आप आराम से कवर कर पाएंगे। सो, मैं तो कहूँगा कि आप इन, जो जनरल इंटेलिजेंस है उसके जो मैं सिलेबस दूंगा या फिर जो भी टॉपिक्स दूंगा वो कवर कर लीजिएगा, आपका जनरल इंटेलिजेंस कवर हो जाएगा, रीजनिंग वाला पार्ट कवर हो जाएगा। मैथ्स के भी मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके साथ शेयर कर दूंगा, वो भी आप कवर कर सकते हैं वहाँ से। बाकी नेचुरल साइंस हो गया और सोशल साइंस हो गया, इसको मैं आपको प्रिपरेशन करवा दूंगा। बाकी लैंग्वेज भी आप आराम से टिक मार्क कर पाएंगे वहाँ पे, ठीक है। तो ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं आता है जामिया का, बस आपकी थोड़ी सी प्रिपरेशन अच्छी रखना ताकि आपकी जो बेसिक नॉलेज है उसके बिहाफ पर भी आप इसको आराम से क्लियर कर पाएँ। जैसे 170 है तो 170 का आप ये लगा के चल लीजिए कि अगर आपके 140 क्रॉस हो जाते हैं या फिर 145 क्रॉस हो जाते हैं तो आपका एडमिशन आराम से हो जाएगा। But if you are coming like one hundred ten, one hundred fifteen, one hundred twenty even, so it can be a difficult for you to get admission in Jamia. So make sure you are giving your best in your exam. And हाँ, यहाँ पे एक और चीज़ कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं तो make sure you are damn sure about that question answer that it is correct up to your knowledge. Okay, so this was the video. I think you would have uh, gotten something new, and for getting more updates uh, about the Jamia B.Ed, you can subscribe our channel for getting more updates. And yeah, अगर आपको किसी भी प्रकार की रजिस्ट्रेशन में दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना के दे सकता हूँ कि किस प्रकार से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। Even you can do registration by yourself on the mobile also if you have laptop as well, so that would be a great thing for you. तो आप खुद से भी अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं और अगर किसी प्रकार की कोई गलती हो जाती है तो करेक्शन भी आप आगे कर पाएंगे। तो I hope आप सभी को सारी बातें क्लियर रही होंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स शेयर करूंगा रीजनिंग के, और रीजनिंग के साथ ही साथ मैथ्स के, बाकी टीचिंग एप्टीट्यूड आप देख ही लेंगे। और इसके अलावा फिर रजिस्ट्रेशन फॉर्म किस प्रकार से भरना है, क्या क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है, वो आगे की वीडियो में हम देखते रहेंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बता दिया, लास्ट डेट जो आपकी है 3 अप्रैल है। 3 अप्रैल तक सभी बच्चे अपना रजिस्ट्रेशन करवा ले जामिया में, अगर अभी तक आपने नहीं करवाया है। Okay, so thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिएगा। Thank you, bye bye.